अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर हम अपने सभी नाजरीन को अपने इस channel Hidden Treasures of Swat में खुशामदीद कहते हैं। हमारे इस चैनल पर आपको स्वात से मुतालिक तारीख़ी और मुनफरिद मालूमात फ़राहम की जाती हैं कि जिनसे आप लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और आपकी मालूमात में इजाफ़ा होता है। आज एक और ऐसी ही मुनफरिद और दिलचस्प तारीख़ी वीडियो के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हैं कि जिसका उन्वान है अहद अशोका और स्वात। सिकंदर आज़म के हमले के बाद 304 कबल मसीह में जब उसके मशहूर जर्नैल सिलोकस ने हिंदुस्तान पर दोबारा हमला किया तो उसने दरियाए सिंध के उस पार मफ्तूहा इलाके, जिनमें स्वात, बुनेर वगैरह के इलाके भी शामिल थे, हिंदुस्तान के राजा चंद्रगुप्ता के हवाले कर दिए। चंद्रगुप्ता ने इन इलाकों के बाशिंदों को पूरी मजहबी आज़ादी दी थी और उन पर बेजा पाबंदियाँ आयद करना पसंद नहीं किया था। चंद्रगुप्त मौर्य ने बुद्ध मत कबूल कर लिया था और अपने वक्त का मशहूर तरीन हुक्मरान समझा जाता था। उसने बुद्ध मत की तबलीग में नुमाया हिस्सा लिया, लेकिन उसकी ज़्यादा तवज्जो हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों की तरफ रही और गंधारा के इलाके स्वात, बाजौर, बुनेर, मर्दान, चारसद्दा, टैक्सीला वगैरह में बुद्ध मत की किसी गैर मामूली सरगर्मी का पता नहीं चलता। चंद्रगुप्ता के बाद उसके बेटे बिंदुसार ने दो सौ बहत्तर से दो सौ सतानवे कबल मसीह तक अपने बाप के नक्शे कदम पर चलते हुए कामयाबी से हुकूमत की। उसने भी हिंदुस्तान में बुद्ध मत की तबलीग पर खुसूसी तवज्जो दी और सिंध पार गंधारा की तरफ कोई ख़ास तवज्जो ना दी। उसके बाद चंद्रगुप्ता के पोते और तारीख़ हिंद के मशहूर तरीन हुक्मरान अशोक की बारी आई। उसने दो सौ चौहत्तर कबल मसीह में मसनद इक़्तिदार पर बराजमान होकर अपने आप को बुद्ध मत की तरक्की और तबलीग के लिए वक्फ़ कर दिया। बुद्ध मत को उनके अहद हुकूमत में बहुत उरूज हासिल हुआ और उन्हीं के ज़माने में बुद्ध मत को गंधारा में मकबूलियत हासिल हुई और उन्हीं के दौर हुकूमत में बुद्ध मत को हिंदुस्तान से निकलकर अफ़गानिस्तान, सैलोन और दूसरे दूर दराज के मुल्कों तक पहुंचने का मौका मिला था। अशोक के ज़माने में मुल्क के दूर दराज के इलाकों में कतबे नस्ब किए गए, जिनमें इलाका यूसुफज़ई का कतबा शाहबाजगढ़ी यानी मर्दान के मकाम पर काफ़ी शोहरत रखता है। दो सौ सैंतीस कबल मसीह में हिंदुस्तान और सल्तनत गंधारा का ये मशहूर हुक्मरान दुनिया से रुखसत हुआ।
तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो, जिसमें हमने आपको स्वात में अहद अशोका के मुतालिक कीमती मालूमात फ़राहम की। तो अगर आपको हमारी वीडियो और हमारी ये मालूमात पसंद आई हों तो सबसे पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसके साथ साथ अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। साथ साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इसी तरह की मज़ीद बेहतरीन वीडियोस आपको मिलती रहें और आपकी मालूमात में इजाफ़ा होता रहे। हाजिर होंगे अगली वीडियो में किसी नए उन्वान, किसी नए मौजू के साथ। जब तक के लिए अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल। अल्लाह निगहबान।